हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड्स, ये पार्ट थ्री है हमारा नेशनल डिज़ाइन कंपटीशन का जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने सेकंड पार्ट में चित्रकूट के बारे में डिटेल में आपसे मैंने डिस्कस करा था कि आपको इसको लेकर क्या-क्या चीज़ें आपको दिखानी होगी, तो एक आपको इमेज बन जानी चाहिए कि भाई चित्रकूट है तो चित्रकूट किस चीज़ से रिलेट हो गया था, रामायण से रिलेट हो गया था। इसी तरीके से अगर हम बात करें Naimisharanya तीर्थ, Naimisharanya तीर्थ एक वो तीर्थ है जहाँ पर इसको बोला जाता है कि ये एक ऐसी जगह है जो कि मेडिटेशन सेंटर है, ठीक है ना, जहाँ पर एक तरीके से माना जाता है कि अट्ठाईस, अट्ठासी हज़ार, एटी एट थाउजेंड सेंट्स ने यहाँ पर मेडिटेशन किया था। तो और बोला जाता है कि एनी वन who fast, जो यहाँ पर व्रत करता है, प्रे करता है, and attains perfection and Naimisharanya finds happiness, उसे खुशी मिलती है in all all the worlds, ठीक है ना। तो आप इसको चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अब अपने डिज़ाइंस को इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, ठीक है। और it is among the 108 Divya Desam क्षेत्र, मतलब इसमें तो ये तो चलिए आपको जागे के बारे में बताया गया है कि एक ये होली प्लेस है और ये भी उत्तर प्रदेश में है, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। अब जैसे कि हमारा चित्रकूट जो जगह थी वो रामायण से रिलेट थी, तो और ऐसी Naimisharanya तीर्थ हमारी महाभारत से रिलेट हो गई। तो आपको ये सारी चीज़ें भी पता होना चाहिए कि जब आपका कोई जब लोगो डिज़ाइन आप बनाएं तो उसमें कहीं ना कहीं इन चीज़ों का भी आपका प्रदर्शन होना चाहिए। फिर अगर हम Vindhyanchal की बात करें तो Vindhyanchal एक तरीके से शक्तिपीठ है हमारी। टोटल अगर मैं आपसे बात करूं तो इक्यावन शक्तिपीठ है, उसमें से एक ये शक्तिपीठ है Vindhyanchal, जो कि कहाँ पर है, हमारे उत्तर प्रदेश में मिर्ज़ापुर डिस्ट्रिक्ट के पास, ठीक है। अ, और ये भी एक तरीके की प्रपोज्ड काउंसिल है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर तीनों देवियाँ जो हमें कहते हैं हमारी लक्ष्मी, काली और Saraswati have a specific temple dedicated to them. तो यहाँ पर तीनों देवियों के टेम्पल हैं यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं आप इन तीनों चीज़ों का आप रेलेवेंस अपने डिज़ाइन में बना सकते हैं, ठीक है। और ये भी आपको मैंने बता दिया, ये आपके उत्तर प्रदेश की एक डिस्ट्रिक्ट है, उसके पास ये शक्तिपीठ है, ठीक है ना। तो शक्तिपीठ है, इक्यावन शक्तिपीठ है, इसको देखकर आप बना सकते हैं। फिर चौथा अगर हम जो तीर्थ के बारे में बात करें, परिषद के बारे में, चौथी परिषद क्या है हमारी? चौथी है हमारी Shukratal. अब Shukratal क्या है? देखिए, अगर आप कहानी जानते हैं तो एक राजा परीक्षित हुए थे जिनको श्राप मिल गया था कि आप सात दिन के सात दिन के अंदर आपको एक तक्षक नाग काट लेगा। तो इन्होंने शुक्र शुक शुकदेव जी जो कि एक महर्षि व्यास के बेटे थे, उन्होंने इनको राजा परीक्षित को भगवत कथा सुनाई थी, जिससे कि इनको इनका कल्याण हो जाए। और वही भगवत कथा आज हमारे पास उपलब्ध है, जिसको हम देखकर हम अपना उत्थान करते हैं। तो आपको ये बारे में पता होना चाहिए कि भाई ये किस चीज़ के लिए प्लेस फेमस है, हम डिज़ाइन में अगर बनाएंगे तो उसको कैसे हम उसको बना सकते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर एक फेमस इम्पोर्टल इमोर्टल बनियन ट्री है, जिसे हम क्या बोलते हैं, अक्षयवट वृक्ष, ठीक है। तो भगवत पुराण यहाँ पर नरेट करी गई थी, ठीक है। तो ये चारों प्लेस के बारे में अब आ, हमारा ये कवर्ड हो गया है। अब बाकी का जब जो छः बुद्धिस्ट काउंसिल है, हम नेक्स्ट वीडियो में मैं सोचूंगा आपसे मैं वो कवर्ड कर लूँ, तो टोटली हमारा ये पूरा वीडियो कवर्ड हो जाएगा और उसके बाद हम आगे डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।